तो बंगाल की खाड़ी से उठा समुद्री तूफान Hud-Hud, जो बाहरी सिरा है इसका, वो आज सुबह से हम आपको अपडेट बता रहे हैं कैसे कैसे Hud-Hud ने कहर बरपाया। बाहरी सिरा Hud-Hud का रविवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे विशाखापट्टनम के पास कैलाशगिरी के तट से टकराया। 180 किलोमीटर रफ्तार वाली हवाओं ने भारी तबाही मचाई। तूफान का दायरा 40 किलोमीटर का है। फिलहाल बाहरी सिरे के टकराने की वजह से ही Andhra Pradesh और Odisha में कई जगहों पर 180 किलोमीटर घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने लगी और मूसलाधार बारिश शुरू हो रही है। समंदर में ये उम्मीद जगह लगाई जा रही थी कि 30 फीट तक लहरें उठ सकती हैं, लेकिन अभी ये 10 फीट से ज्यादा ऊंची लहरें हैं। आंध्र में बारिश की वजह से दो लोगों की मौत हो चुकी है। दो अन्य लोगों की मौत की खबर आ रही है, लेकिन अभी इसकी पुष्टि नहीं हुई है। तूफान जब पूरी ताकत से तट से टकराएगा तो उस वक्त उसकी रफ्तार 200 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा रहने की आशंका है। तो बात कर रहे हैं Hud-Hud तूफान की। विशाखापट्टनम में तबाही के बाद Hud-Hud धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। तूफान की रफ्तार हालांकि जो 180 किलोमीटर प्रति घंटा थी वो थोड़ी कम हो गई है, लगभग आधी के करीब हो गई है। आप तस्वीरें देख रहे हैं विशाखापट्टनम में Hud-Hud तूफान ने कितनी तबाही मचाई है। अभी फिलहाल Hud-Hud से Hud-Hud जो है विशाखापट्टनम से आगे 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रहा है और तटीय इलाकों से होते हुए ये आगे जाएगा Odisha और पूर्वोत्तर राज्यों की तरफ से। समरेंद्र राउत हमें जानकारी देंगे। समरेंद्र, एक बड़ा सवाल है, Hud-Hud तूफान आगे बढ़ रहा है लेकिन जो पीछे के लोग हैं जहां पर तबाही मचा आया है, यहां पर अभी किस तरह की राहत के इंतजाम किए गए हैं? क्या कोई कार्यवाही शुरू हो गई है राहत के लिए?
जी, पहले तो ये बात है कि अभी भी वहाँ हवा तेज बह रही है करीबन 100 किलोमीटर रफ्तार से और इसमें राहत का और उद्धार का काम थोड़ा रुकावट पा रहा है, क्योंकि इसमें अभी जब तक हवा कम ना हो जाए तब तक राहत का काम नहीं शुरू हो सकता।
जी।
ये पहला मुद्दा है। और दूसरा मुद्दा है कि ये जहाँ विशाखापट्टनम और श्रीकाकुलम और गोदावरी जो खबर आ रहा है अभी आ, काफी तबाही मचा दी Cyclone Hud-Hud ने।
जी।
और दूसरा जान का जान मान का नुकसान में अभी तक जो खबर आ रहा है कंफर्म सोर्सेस में दो लोग मरे हैं विशाखापट्टनम में।
जी।
और बाकी जो उत्तर की ओर बढ़ रहा है तेजी से, उत्तर होके फिर उत्तर पश्चिम की ओर, जैसे कि उड़ीसा के अंदर मालकनगिरी में कुछ कुछ जगह में इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है।
जी समरेंद्र, एक, एक बड़ा सवाल है कि चौपर्स अभी जा नहीं सकते, अभी हेलीकॉप्टर्स जा नहीं सकते, तो लगभग कितना दिन लगेगा ये नुकसान के जानने में कि कितना नुकसान हुआ और कहां-कहां पर राहत और बचाव की सबसे ज्यादा जरूरत है?
तो शुक्रिया समरेंद्र, लगातार हमें इस खबर पर अपडेट दे रहे हैं। फिलहाल Hud-Hud का कहर जारी है। विशाखापट्टनम में कई जगहों पर वो पूरी रफ्तार के साथ तबाही मचा चुका है। खंबे, बिजली के तार, कच्चे घर, गुमटियां, होर्डिंग्स, कईयों पर इसका असर देखने को मिल रहा है।